This news is sponsored by Heera Banquet Hall, fully air conditioner at Syed Ali Chabutra near Shah Ghaus Hotel. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है A18 Telangana News पर। आज 5 अगस्त थर्सडे का दिन है। आइए नाजरीन देखते हैं इंटरनेशनल और नेशनल के ख़ास खबरें। शहर हैदराबाद और आसपास के इलाकों में मौसम के बदलाव और बारिश के चलते डेंगू और Viral फीवर के पेशेंट्स में इजाफा हुआ है। पिछले एक हफ्ते में डेंगू के केसेस अचानक बढ़ गए हैं। Dengue patients clinics, hospitals, fever hospital Nala Kunta में शरीक हो रहे हैं अपने इलाज के लिए। कई पेशेंट्स की शिकायत है उन्हें तेज़ बुखार है, जिस्म में दर्द हो रहा है, नाक से खून जाना, कमर का दर्द हो रहा है, प्लेटलेट्स में गिरावट, ब्लड प्रेशर में गिरावट और खुजली की शिकायत है। पिछले एक हफ्ते में फीवर हॉस्पिटल और डेंगू पेशेंट और Viral फीवर वाले पेशेंट्स की गिनती में हल्का इजाफा हुआ है। जैसे कि आप सब वाकिफ़ होंगे नाजरीन, इस मौसम में खुसूसन मच्छरों की पैदावार बढ़ जाती है, जिससे बचना अहम है। इसीलिए अचानक डेंगू और Viral बुखार के केसेस में इजाफा हो रहा है। सुप्रिंटेंडेंट फीवर हॉस्पिटल के डॉक्टर के शंकर ने कहा कि फ़िलहाल कोई डरने की बात नहीं है, डेंगू पॉजिटिव पेशेंट्स का इलाज चल रहा है फीवर हॉस्पिटल में और आवाम को चाहिए कि अपने आसपास साफ सफाई रखें और दीगर बीमारियों से बचें। तेलंगाना रियासत में पिछले 24 घंटों में 582 नए कोविड 19 केसेस दर्ज किए गए। 3 लोग की मौत वाक़ हुई है पिछले 24 घंटों में कोविड 19 के सबब थर्सडे के दिन। फिलहाल तेलंगाना रियासत में कोविड 19 के एक्टिव केसेस 8,744 है। डायरेक्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ ने कहा कि तेलंगाना रियासत में दिसंबर तक कोविड 19 की तीसरी लहर देखने मिलेगी। इन दिनों दो सवालात सुर्खियों में हैं, क्या कोविड 19 की तीसरी लहर तेलंगाना में दाखिल होगी? और दूसरा सवाल, तेलंगाना रियासत में अगर कोविड 19 की लहर दाखिल हो रही है तो कब, कैसे और कितनों को मुतासिर करेगी? इन सवालों का जवाब किसी के पास नहीं है। State director public health doctor G Srinivasa Rao ने अंदाज़ा लगाए कि दिसंबर तक शायद कोविड 19 की तीसरी लहर तेलंगाना रियासत में दाखिल हो सकती है। फिलहाल ये सब अंदाजे हैं। सीनियर हेल्थ ऑफिशियल्स ने ये कहा कि अगर आवाम की लापरवाही दिन पे दिन बढ़ती गई तो कोविड 19 की तीसरी लहर दाखिल हो सकती है। इसीलिए ज़रूरी है कि आवाम कोविड 19 से एहतियात करे। अगर वो वैक्सीनेशन करवा ले तो शायद कोरोना वायरस से बचने में मदद मिल सकती है। आम आवाम के अलावा सियासी लीडर और पॉलिटिशियंस की जिम्मेदारी बनती है कि वो एहतियात बरते। वाज़ेह रहे नाज़रीन, तेलंगाना रियासत में कोविड 19 की दूसरी लहर थम गई है, लेकिन तेलंगाना स्टेट में 600 से 500 रोज़ाना नए कोविड 19 केसेस दर्ज हो रहे हैं।
तेलंगाना चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने वेडनेसडे के दिन कहा कि दलित्स के लोगों को मारवाड़ी से सीखना चाहिए कारोबार करने और पैसे बनाने की तकनीक। चीफ मिनिस्टर केसीआर यहां से 60 किलोमीटर दूर वसाला मारी गांव में आवाम से मुखातिब हो रहे थे और दलित बंधु के तफसीलात बता रहे थे। उसी दौरान ये बात उन्होंने कही। रचागुट्टा पुलिस ने ऑनलाइन क्रिकेट सट्टा लगाने वाली गैंग का पर्दाफाश किए और उनके कब्जे से करीब 15 लाख का मालियाती सामान जब्त किया गया। साथ ही ऑर्गेनाइजर को भी गिरफ्तार कर लिया गया। 4 अगस्त को special operation team LB Nagar zone ने रचागुड्डा कमिश्नरेट के तहत शेख सादिक को गिरफ्तार किए थे, जो नागर कुर्नूल डिस्ट्रिक्ट से है। साथ ही उनके कब्जे से 15,70,000 रुपए का सामान और 4 मोबाइल फोन्स, 8 क्रेडिट कार्ड जब्त किए गए। साथ ही पुलिस ने 9 बैंक अकाउंट को फ्रोज कर दिए, जिसमें कुल कीमत उनहत्तर लाख तिरसठ हजार छह सौ तीन रुपए थे। बताया जा रहा है कि कुल 95 लाख रुपए जब्त किए गए। भारतीय जनता पार्टी के लीडर गोशा महल से टी Raja Singh ने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव से गुजारिश की है कि बैडमिंटन प्लेयर जो टोक्यो में 2 मरतबा ओलंपिक मेडल हासिल किए पीवी सिंधु को तेलंगाना का एम्बेसडर बनाने की गुजारिश किए और टेनिस प्लेयर सानिया मिर्ज़ा को हटाने की गुजारिश किए तेलंगाना एम्बेसडर की गद्दी से। Raja Singh ने कहा कि सानिया मिर्ज़ा पाकिस्तान वालों की बहू है। Raja Singh ने गुजारिश की CM KCR से कि सानिया मिर्ज़ा को हटाया जाए तेलंगाना एम्बेसडर की सीट से। वाज़ेह नाजरीन, सानिया मिर्ज़ा और अंकिता रायना टोक्यो ओलंपिक्स में हार गए।